यूपी के गाजियाबाद में पुलिस और बदमाशों के बीच मुठभेड़ हुई। मुठभेड़ में दो बदमाशों के पैर में गोली लगी। दोनों बदमाशों को गिरफ्तार कर लिया गया। बदमाशों के पास से एक गौकशी करने के औजार भी बरामद हुए। दो तमंचा, दो जिंदा कारतूस भी पुलिस ने बरामद किए।
आज दिनांक छह अक्टूबर को गाजियाबाद पुलिस कमिश्नरेट के थाना विजयनगर में मुखबिर खास के जरिए एक सूचना प्राप्त हुई कि एक सफ़ेद रंग की एस एक्स फोर गाड़ी में गौकश सवार हैं और वो इस क्षेत्र में गौकशी करने के लिए निकले हुए हैं। इस सूचना की प्राप्ति पर तत्काल ही विजयनगर की जो पुलिस टीम थी वो एक्टिव हो गई और यहाँ सिद्धार्थ विहार में पड़ने वाले टी एन टी चौराहे के पास में ये गाड़ी देखी गई और तत्काल इसे रुकने के लिए कहा गया। तो रुकने के स्थान पर इसमें सवार लोगों ने इस गाड़ी को हाईवे की तरफ भगा दिया और उसी रास्ते में पड़ने वाले जो शेजवान नगर गांव का जो रास्ता है उस रास्ते पर इन्होंने गाड़ी मोड़ दी। पुलिस पार्टी द्वारा इनका पीछा किया गया और हड़बड़ाहट में इनकी गाड़ी एक पास ही लगे खंभे से टकरा टकरा गई है और उसके पश्चात ये जो इसमें सवार दो व्यक्ति थे वो गाड़ी से निकलकर भागने लगते हैं। जब पुलिस के दल ने इनको रुकने के लिए कहा तो इन्होंने रुकने के स्थान पर इनके पास तमंचे थे और इन्होंने पुलिस दल पर जान से मारने की नीयत से फायर कर दिया है और अपने बचाव में पुलिस को भी यहाँ फायरिंग करनी पड़ी है, जिसमें कि इन दोनों व्यक्तियों के पैर में गोली लगी है। इन्हें हिरासत में लिया गया है और जब इनसे पूछताछ की गई तो इन्होंने अपना नाम एक ने इनाम और दूसरे का नाम वासिफ बताया है। इनके पास से यहाँ पर इस गाड़ी से जो गाय काटने का सामान है वो बरामद हुआ है, साथ में रस्से बरामद हुए हैं और इस इनकी जेब से एक से बाईस सौ रुपये और दूसरे से पाँच सौ रुपये बरामद हुए हैं। दो तमंचे हैं और दो जिंदा कारतूस हैं। इन्होंने पूछताछ में ये भी बताया कि सत्रह सितंबर को सिद्धार्थ विहार में जो गोकशी की घटना हुई थी उसे भी इन्हीं के द्वारा अंजाम दिया गया था। इन दोनों को प्राथमिक उपचार हेतु भिजवाया गया है व इस।